बीजिए आधान कर्सेर ने फिर से स्वागत है आपका छोटे छोटे एंसेरटी के कॉंसेफ्ट में देखिये आपके एकजाम में जो यूपएसी का एकजाम है पीचीआश के एकजाम में ये छोटे-छोटे टर्म पूछे जाते हैं जैसे लोटिक इकोसिस्टम किसको कहते हैं, लेंटिक इकोसिस्टम किसको कहते हैं, लेंटिक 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 किसको कहते हैं आप देख रहे हैं, ये एक तरह का क्या है, तो याद रखेगा जब दी इस तरह का कोई flowing water होता है, ये एक तरह का हम कहते हैं, lotic ecosystem का part होता है, lotic ecosystem का मतलब क्या होता है, या याद रखेगा, जितने भी term आज हम आपको बता रहे हैं, ये सारे term aquatic ecosystem से लिए गए हैं जैसे ये flowing water है इसको हम lotic ecosystem कहते हैं याद रखिएगा lotic ecosystem का part हो सकता है जैसे मान लिजे अगर मैं आप से कहूँ कि ये river है या आप देखेंगे छोटा सा एक अगर नाला भी बह रहा है कहीं एक छोटी सी धारा भी बह रही है ये पानी इस तरह से तालाब बन जाएगा जील बन जाएगा तो ये lentic ecosystem का part हो जाएगा lentic system का मतलब होता है कि पानी रुका हुआ है stagnancy है तो पानी जब भी रुका हो तो उसको हम lentic ecosystem कहेंगे जैसे standing water का मतलब हो गया lakes है, ponds है, wetland है marces है, swamps है, box है बहुत सारे गढ़े होते है वहाँ भी ecosystem का निर्मान हो जाता है तो ये सब lentic ecosystem का part होता है अब सवाल है कि littoral ecosystem किसको कहते हैं या फिर benthic ecosystem किसको कहते हैं जड़ा देखिये, सबसे पहले अगर मैं बात करो किसी भी जील में या समुद्र में या फिर कोई ऐसा पानी है जो रुका हुआ पानी है उसमें अगर मैं कहूँ जो किनारे वाले parts है यहाँ किनारा का मतलब होता है जो सबसे किनारा यहाँ पे photospheric zone है और sunlight नीचे तक आ रहा है तो जो coastal reason में अगर कोई ecosystem developed हो गया है अगर कि ecosystem यहाँ पे developed हुआ है इसको हम कहेंगे littoral ecosystem यानि यह littoral zone कहलाता है और इसको हम littoral ecosystem मानते हैं littoral ecosystem का parts मानते हैं लेकिन याद रखिएगा जब यह littoral ecosystem जो खास करके आप देखेंगे समुद्र के uptut area में developed होता है uptut का मतलब है offshore reason या उसको continental self reason कहते हैं दूसरा आप देखेंगे जैसे well है, shark है यह सब continental self से या offshore area से दूर भी developed हो जाते हैं जैसे मान लिजे कि यह area जैसे मैं कहूं कि यह किनारे वाले parts में नहीं और कोई मचली यहां रह रह रही है या बहुत बड़ी fish है यहां पे रह रही है suppose किजी यह fish यहां पे रह रह रही या well है या shark है यह beach समुदर में रह रही है लेकिन एक ऐसे छेतर में जो उपर वाला ही छेतर है suppose किजी समुदर कहीं छेतर में है लेकिन बहुत जील कहीं छेतर में है या छोटे से C के छेतर में है लेकिन किनारे पे नहीं है ये बहुत दूर में है कोश से बहुत दूर में है लेकिन ये sunlight वाला zone है ये आप देख रहा है न ये जो यहां तक proper sunlight आ रहा है light आ रहा है तो इस zone में अगर कोई भी species रहता है तो वो कौन सा ecosystem का part होता है lamnetic zone या lamnetic, limnetic इसको ecosystem का part हम मानते हैं limnetic ecosystem का part हम मानते हैं दूसरा अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई ऐसा ecosystem है जो नीचे है जैसे मैंने आपको कहा कि इसी में समझ ये जैसे तालाब या जील में समझ ये ये जो किनारा है ये तो आप समझ रहें this is littoral zone ये littoral ecosystem का part हो गया जो किनारा है जहां तक sunlight आ रहा है लेकिन अगर किनारे से हटके चला गया तो ये lamnetic zone में चला गया जहां proper sunlight आ रहा है देख रहे हैं ने यहां तक proper sunlight आ रहा है अब अगर मैं कहूँ कि कोई ऐसा species है जो बहुत गहराई में चला गया उसको हम benthic species कहते है या benthic ecosystem का part उसको मानते है तो ये सारे ecosystem ये जो है aquatic ecosystem के term है aquatic का मतलब होता है जो water में रहने वाले जीव जन्तू है वो एक तरह का ecosystem develop कर लेते हैं समझ गया तो ये एक zone है particular खास करके जिसको आपको समझना परेगा और वहीं पर interaction होता है तो एक बहुत बड़े रूप में भी आप देखेंगे समुद्र में जील में भी एक छोटे-छोटे zone के रूप में ecosystem का निर्मान हो जाता है तो ये छोटे-छोटे term स्वभाविक सी चीज है जब exam में आता है तो इसमें difference आपको करना बहुत मुश्किल हो जाता है और याद रखिएगा ये term जो छोटा-छोटा है अगर समझ लेंगे तो एक्जाम में भी आपका easy हो जाएगा उसको answer देना कि ये दोनों में difference क्या है चारों में difference क्या है पांचों में difference क्या है जो मैं आज term आपको दे रहा हूँ तो आज का जो छोटा concept है आपको उमीद है कि अच्छा लगा होगा और comment इस पर जरूर कीजिएगा कि और भी कौन सा आपको term या किस चीजों पर class चाहिए मैं उसको बहुत सरल भासा में समझाने की आपको process करोंगा Thank you very much Have a nice day